सौ किलोमीटर रेंज वाला made in India electric scooter हुआ लॉन्च, कीमत पैंतीस हजार रुपए। जी हाँ दोस्तों, बता दें मेड इन इंडिया यानी भारत में जो है एक नई इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च हो चुका है। एक बार फुल चार्ज करते हैं तो सौ किलोमीटर की रेंज देता है। कीमत की बात करें दोस्तों मात्र पैंतीस हजार रुपये रखा गया है आप सभी के लिए। फटाफट इस गाड़ी को जो है लूट लीजिए दोस्तों। आइए जानते हैं इतना सस्ता क्यों है, सरकार कितना सब्सिडी दे रही है और कौन सी गाड़ी है, सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। लेकिन अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो देर क्यों कर रहे हैं, तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। आइए पहले गाड़ी देखते हैं, फिर गाड़ी के बारे में हम लोग बात भी करेंगे। तो ये रहा आपका गाड़ी, देख सकते हैं कुछ येलो और व्हाइट कलर का गाड़ी है दोस्तों। तीन कलर कॉम्बिनेशन बोल सकते हैं, येलो, ब्लैक और व्हाइट। ये गाड़ी देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से गाड़ी दिख रहा है दोस्तों। इसमें आपको हेडलाइट भी यहाँ पे जो है देखने को मिल जाएगा, तो पूरी तरह से जो है एल ई डी हेडलाइट है। गाड़ी की बात करें पूरी जो है स्टील चेचिस का बनाया गया है। गाड़ी की लुक जो है थोड़ा अलग दिया गया है। और इसकी व्हील की बात करें तो बड़ा जो है सोलह इंच का एलॉय व्हील लगा गया है। बात करते हैं इस गाड़ी की बैटरी के बारे में, तो ये बैटरी आप देख सकते हैं शानदार बैटरी जो है लगाया गया है। इतना बड़ा और इतना हैवी बैटरी को यूज किया गया है। बाकी ये देख सकते हैं दोस्तों, ये जो सामने दिख रहा है ये बैटरी चार्जिंग स्टेशन है, जिसमें एक बार में जो है नौ बैटरी यहाँ पे चार्ज हो रहा है। तो ये चार्जिंग स्टेशन बड़े बड़े हर शहर में जो है लगाया गया है इस कंपनी के द्वारा। वहां से आप इसे चार्ज कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। बात करते हैं दोस्तों तो इलेक्ट्रिक स्कूटर सौ किलोमीटर से अधिक का जो है रेंज देने वाला है और दैनिक इस्तेमाल के लिए जो है डिजाइन किया गया है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप डेली सफर करते हैं सौ किलोमीटर तो आपके लिए सबसे बेस्ट यही गाड़ी है। आइए इसके बारे में जो है कुछ कुछ खास बातें यहाँ पे जान लेते हैं। बात करते हैं दोस्तों तो बाज बाइक्स ने जो है देश में अपना इलेक्ट्रिक स्कूटर पैंतीस हजार रुपये एक शोरूम की कीमत के साथ लॉन्च किया है। कीमत कम इसलिए है दोस्तों क्योंकि इसमें बैटरी की कीमत शामिल नहीं है। आगे हम लोग बात करते हैं फटाफट दोस्तों कुछ खास बात में, तो बाज इलेक्ट्रिक स्कूटर पैंतीस हजार रुपये एक शोरूम इसकी कीमत पर लॉन्च हो चुका है। वहीं कंपनी ने जिसे automated battery swapping network और एनर्जी पोर्ट भी जो है पेश कर दिया है। वहीं बात करते हैं तो कंपनी जो है स्वैपिंग नेटवर्क पर जो है पे एज you move पर जो है मॉडल पर काम कर रही है। आइए इसके बारे में पूरी डिटेल में फटाफट हम लोग जानते हैं। बात करते हैं दोस्तों तो बाज बाइक्स एक भारतीय स्टार्टअप कंपनी है जिसने अपना पहला made in India electric scooter को जो है लॉन्च कर दिया है। यह एक स्वैपेबल बैटरी सिस्टम के साथ आता है, जिसकी वजह से जो है इसकी कीमत बहुत ही कम हो जाती है। कंपनी ने इसके साथ ही जो है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली यानी आई I T Delhi में जो है एक ऑटोमेटेड बैटरी स्वैपिंग नेटवर्क और एनर्जी पोर्ट भी पेश किया है। आइए जानते हैं सब प्रोडक्ट्स और सर्विस के बारे में पूरी विस्तार से।
बात करते हैं तो बाज बाइक्स ने जो है देश में पहला इलेक्ट्रिक स्कूटर पैंतीस हजार रुपये एक्स शोरूम कीमत के साथ लॉन्च कर दिया है। कीमत कम इसलिए है क्योंकि इसमें बैटरी की कीमत शामिल नहीं है। वहीं कंपनी का दावा है कि बैटरी को अलग करके ई स्कूटर की कीमत को जो है काफ़ी कम लाई गई है, जिससे जो है गिग डिलीवरी राइडर्स के लिए जो है एक किफ़ायती हो सकता है। और बाज इन इलेक्ट्रिक स्कूटर को जो है छोटे पैमाने की डीलरशिप पर बेच रहा है, जहां पे गिग डिलीवरी राइडर्स उन्हें किराए पर भी लेकर के चला सकते हैं। वहीं जो है खरीदारी के लिए इन इलेक्ट्रिक स्कूटर को जो है बाज की डीलरशिप से जो है किराए पर भी ले सकते हैं। बाज का कहना है कि कंपनी जो है स्वैपिंग नेटवर्क पे यूज मूव पर जो है मॉडल पर काम करेगी, जो गिग डिलीवरी राइडर्स के लिए जो है डेली लागत को जो है कम करेगी और बहुत ही सुविधाजनक होगा। आगे बात करते हैं तो बाज इलेक्ट्रिक स्कूटर की खासियतों की बात करें दोस्तों तो इसमें सौ किलोमीटर से अधिक की जो है दैनिक इस्तेमाल के लिए डिजाइन किया गया है। इसकी लंबाई की बात करें तो सोलह सौ चौबीस एम एम है, चौड़ाई की बात करें छह सौ अस्सी एम एम है और इसकी ऊंचाई की बात किया जाए दोस्तों तो दस सौ जो है बावन एम एम है। खास बात यह है दोस्तों कि इसे चलाने के लिए जो है रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बात करते हैं तो बाज इलेक्ट्रिक स्कूटर की मैक्सिमम स्पीड पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा पर सीमित रखी गई है। यह e scooter dual fork hydraulic suspension setup और रियर में डुअल शॉक एब्जॉर्बर मिलता है। वहीं फाइंड my scooter button के जरिए पार्किंग में जो है स्कूटर को पता लगाया भी जा सकता है। वहीं बात करते हैं तो एनर्जी पोड या बाज बैटरी की बात करें दोस्तों तो यह एक जो है एल्युमिनियम केसिंग में फिट लिथियम आयन सेल से जो है लेस पॉइंट है। इसका कुल वजन आठ पॉइंट दो के जी है। वहीं इसकी एनर्जी डेंसिटी की बात किया जाए दोस्तों तो दस सौ अट्ठाईस डब्ल्यू एच है और I P sixty eight rated है, जिसका मतलब यह वाटर प्रूफ और स्वेपेबल प्रूफ है इस बैटरी में। आगे बात करते हैं दोस्तों तो बात एनर्जी नेटवर्क की बात करें तो इसमें शामिल मशीन को पूरी तरह से जो है ऑटोमेटेड ऑपरेटेड के लिए डिजाइन किया गया है। मशीन पूरे भारत में सभी चरम मौसमों पर काम कर सकती है। इसमें नौ बैटरी रिचार्जिंग बॉक्स मिलते हैं और आसानी से बैटरी की अदला बदली के लिए जो है ब्लाइंड मेट कनेक्शन शामिल है। इसे बारिश और धूल को झेलने के लिए all weather I P sixty five rating दी गई है। पूरी तरह से स्वचालित मशीन है और R F I D card support करती है। इसमें four G L T E L O T real time data भी मॉनिटरिंग करती है। तो इस तरह से देखा जाए दोस्तों तो बाज इलेक्ट्रिक स्कूटर जो है मात्र पैंतीस हज़ार में बिना बैटरी का मिल रहा है। बैटरी आप रेंट में लेकर के इस गाड़ी को चला सकते हैं। एक महीने की बैटरी की रेंट एक हज़ार रुपये लगेगा। हर जगह इसकी बैटरी स्वैपिंग मशीन भी लगा हुआ है, जहां से आप बैटरी ले सकते हैं रेंट पर और डेली यूज कर सकते हैं। गाड़ी कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इस गाड़ी को बुक करने के लिए ऑनलाइन वेबसाइट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप तुरंत इस गाड़ी को बुक कर सकते हैं। चलिए आज की वीडियो समाप्त करते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।